प्रवासी बाबा के आज के एपिसोड में हम जाने वाले हैं जैसल में ये सफेट 12 से 13 घंटों का है सुभा 10 बजे हम जैसल मेर पहुचते ही होटिल वालों ने हमें पिक किया यहां यलू सांड स्टोन में हुए कंस्ट्रिक्शन की वेज़े से यह पूरी सिटी गोल्डिन निखती है हम यहां ओटिया होटिल में रुखे थें होटिल से प्रेश होग कर हम लोकल धाबे पर लंज के लिए रहा यहां का खाना बहुत ही ऑथेंटिक और टेस्टी था वहाँ से हम गए जैसल में फोर्ट जो एक लीविंग फोर्ट है कर दो so कि नहां कर दो झाल झाल उपर की किले में अभी भी लोग रहता है यहां कि एक हवेली म्यूजियम के जैसे रिस्टोर किये गई है यहां राजस्तान के रहन सहन से जोड़ी काफी चीज़े देखने मिल दी है जैसल मेर फोर्ट से जैसल मेर सिर्टी का बहुत खुबसूरत व्यू दिखता है आइब यहां देखने मेर बन दोगन का अचा जब एकाइब आए जब टत्रेखना लूमाक यहांसे आपने के लिग लिए पुरा फूराउ यहां गए यहां टोप देखा पूरा जेश्य में शीटी दिखाना, यह गंबूर मता है अभी आफ़ाने इदर खड़ें आभे नीच जाएंगे यह वाला पूरा जोजन टेम्पल है और यह वाली अवली देखी टेम्पल, इसमें जन टेम्पलों में सेजास्टेस और सहासाग मुर्टिया यह टोटल नौ मंदिर है यह ब्राह्मनों का बाग यह राजबुतों का बाग और वह वाला मिक्स है और यह 99 गुरुच जी जीर सर नमस्ते मेरा नाम जेश कुमारे कि जीर नाम पर वाड़ी फ्यूब्स बाड़ी बीजी एक किलाव रसाया पुराना यह समय आरा यह 255 गलाखीती फ्रम और फ्रमणाद रसेश कीलेवकार मेरे था यह जीर सर नाव पूराज जीर सिने काया और अंदर पूरा मेल आता, अंदर मेल का जो इसे में वह बिया अच्छा है, और आमैरे में रुतर के महरावल चेटिन यराज सिंघी बाठी, वह भी बहुत ही अच्छा सभवाव में होता, और अंदर राजगुरु के अभी टिये वह देखने जाएक है, और ये किला आट सबनेसर साल कुराना दिलाएं और जैसर का राजा का नाव पाड़ी को क्या जैसर स्तर्पनेव। जैसर नाव पड़ा जैसर बेड़। थैक्क्यू दन्यवार। राइडी के काम करते हैं और जितरा होतो अंगारेशन जरू सुपर करते हैं। जैसर में रिपूर्ट के बाद हम मंदिर पैलेस के जिसकी कुछ हिस्से को राविश होटेल में बदल लिया गया है। इसके बाद हम गये पट्वो की हवेविदी। यहां का अर्किटेक्चर बहुत ही सुन्दर है। यहां एंटर करते ही राजस्तानी फोक म्यूजिक से हमारा स्वागत हुआ। पट्वो की हवेली के बाद हम निकले वार मेमर्ये जो बहुत ही बड़ी जगे पे पहला हुआ है। जहां एक्च्वल वार में यूस किये गए वेपन्स और आम्यूनेशन्स है। यहां भारतीय सेना को समर फित डॉक्यूमेंट पर दिखाई चाहिए है। यहां से निकलते वाक्त हम अपने साथ इंडिन आर्मी के लिए बहुत सारा रिस्पेक्ट लेकरने जो है। इसके बाद हम हमारे होटल से नजबी संसेट पॉइंट जाए। दूसरे दिन सुबह हम गाड़ी से लेक देखनेगा। यह खुबसूरत लेक बेखकर और बोटिंग करके हम डेजर्ट सफारी के लिए रवान होगा। डेजर्ट सफारी के लिए स्टे ट्यून टू ब्रवासी बाबा। जाए।